सतनाम वाहि गुरू साहिब जी आसा महला पंजवा पंच पदे प्रत्में तेरी निकी जात दुतिया तेरी मनियें पांत तृतिया तेरा सुंदर्थान बिगड रूप मान में है अभिमान सोहनी सरूप सुजान बिचक्षन आत गर्बे मोह फाकी तूं रहाओ आत सूची तेरी पाक शाल कारिशनान पूजा तिलकलाल गल्ली गर्ब हैं मुख गोव हैं ग्यान सब बिध खोई लोभ सुआन कापर पहर हैं पोग हैं पोग आचार करहें सोभा महें लोग चोवा चंदन सुगंद बिस्थार संगी खोटा क्रोध चंडाल अवर जोन तेरी पनिहारी इस तर्ती में हैं तेरी शिकदारी सोयना रूपा तुझ पहदाम सील बिगार्यो तेरा काम जाकाओ द्रिष्ट मया हर राय सा बंदी ते लई छडाय साध संग मिल हर रस पाया कहुनानक सफल ओकाया साभ रूप साभ सुख बने सुहागन आत सुन्दर बिचक्खन तूं रहाओ दूजा वाहि गुरू जी का खाल्सा वाहि गुरू जी की फत्य है 84 लक जुनियां दे विच पटकनतों बाद एस जीव आत्मानों जदों एस सुन्दर मनुखी कायां प्रापत हुंदी है इस कायां दे प्रापत हुंदा मनुरत तरम दी दुनियां दे विच कई वार जीव नों समझाया गया है ऐसा उपदेश गुरु गरंशेव जीदी पावन बाणी दे विच अनेका वार सानू पड़न और विचारन वास्ते मिल जाएगा के एस मनुखी जोनतों बाद तेरी आत्मा दा टिकाना पर्म आत्मा दे विच लीनता होना चाईदा है तान गुरु अर्जुन देव सह्व सचे पाथ्षा महराज पंजवे सत गुरु तिना ने सानू बड़े ही सरल शबदां दे विच इस मनुखी कायां दे मनुरत दे बारे जो उपदेश दिड़ कराया है उस उपदेश नो असी तकरीबन रोज ही पढ़ दे जां सुन दे हां पाथ्षा जी दे बचन हन पही परापत मानुख दे हुरिया गोबिंद मिलन की एह तेरी बरिया तो इत्तों एक गल समझ आग जांदी है के कायां दा जो आत्मा दा जो उदेश है ओ है गोबिंद नो मिलना पर गुरू गुरंसेब जी दी पावन बानी दे विच जित्थे गोबिंद नो मिलना उपदेश दिड़ कराया गया है ओ थे नाल ही सत्गुरू जीने इस रस्ते विच आउन वालियां जिडियां रुकावटा हन उना दावी जिकर कीता है इन इन समझ लेना जी किसे मनुख ने अगर किसे मन्जल ते पाउंचना होवे किसे मन्जल ते जाना होवे और मन्जल ते पाउंचन दा मारग वी उनुपता होवे और उन्हें आपनी मन्जल दे वाल वद्णा वी शुरू कर दिता होवे पर रस्ते दे विच कुछ रुकावटा होण कोई विगन पैजान कोई चोर लुटेरे आके उदा ना केवल रस्ता रोकन बलके उनुँ लुटना शुरू कर देन ते फिर ऐसा इनसान ऐसा पत्थक रस्ते दे विच ही उलज के रह जाएगा आज़िदा जो इस शबद असी विचार रहे हैं इस शबद सिदे तौर ते इस जीव इस तरी नो संबोदन करके गुरू पाथशाजी ने उचारन कीता है शबद दी विशेष्टा की है के एक पासे ते इस जीव इस तरी दी जो एक मनुखी काया है शरीर है एदे गुणादा वर्दन कीता गया है एक किवे जीवन एदा वकरा है बाकी जो निया तो एदा वर्दन कीता गया है ये आपने इस जीवन दे विच की कुछ प्रापत कर सकती है ये जीव इस्त्री इस कायां दे रही ये वर्दन कीता गया है पर नाल ही सत्गुरु जीने इस जीव इस्त्री नूँ चंबड़े हुए जड़े रोग हन या विकार हन उनना दा उलेख भी एसे ही शबदविच कीता है पाच्छा जी दे बचन हन प्रत्थ में तेरी निकी जात हुण कई वार कदी किसे इनसान नूँ कोई गल समझानी होवे न जी असी कहन दिया पहली गल ते ए सुन दू जी गल ए ती जी गल ए सत्गुरु जिने इस जीव इस्त्री नूँ संबोदन कर दे हुए आख्या है हे जीव इस्त्री ए सब तों पहला तेरी जीडी जात है जात दा अर्थ है जी जनम क्योंकि मैं एक बेंती कर देया गुरु बानी दे विच एको ही शबद दे बहु अर्थ हों दे जी मैं एक उदारन केवल लवा बानी दे विच सार शबद आया है सार एक एवली कुदारन जे बस हुण सब तों प्रथम वार एशबद असी जबजी से विच वेख दे हां असंख सूर मुह पाख सार हुण सार दा अर्थ एत्थ है जी लोहा शस्तर के कितने सूर में ऐसे हन जड़े मैदाने जंग विच अपने मुह दे उत्थे लोहा खांदे हन पाखदा अर्थ है जी खाना सूर केंदे सूर में अनो एसे परकार जड़े शबद आवेगा हो सार ना जाना तेरी राम ते सार दे अर्थ हो जानगे डुंगाई के तू कितना डुंगा है तू कितना गेरा है एसे परकार सार दे अर्थ होंदे हन जी खबर वह इने मेनी सार भी नहीं लई तो गुर्बानी दे विच इको ही शबद बिलकुल इको तरीके ना लिखिया होएगा ओदे कई अर्थ पर करन मताबक होणगे इते जात शबद पामे जो शबद बानी चे जाती वास्ते आउंदा है ओँ ही है पर करन दे मताबक जात दा अर्थ होजावेगा जी जनम हे जीव इस तरिये सब तो पहला ता तैनु बड़ा सोना जनम प्रापत होया है तेरा ए मनुखी जनम रूपी जीड़ी तेरी जात है ए बड़ी निकी है निकी दा पाव है जी सोनी बाणी चे निकी शब्द भी जदो आएगा न ए दे भी कई अर्थ है जिवे निकी कीरी में कल राख है निकी जई कीरी छोटी पर जदो आवेगा निकी साध संगानी अर्थ हो जाएगा गुरू दी संगत बड़ी निकी है सोनी है तो एथे जो निकी दा शब्द है अर्थ बढ़ेगा शब्द दा ओ बढ़ेगा जी सोनी के हे जीव इस तरिये वेख अकाल पुरखने जो तेनू ए जनम दिता है मनुखी जनम है मनुखी जनम वाली जो तेनू जात मिली होई है ए कितनी को सोनी है दूतिया तेरी मनिये पांत केंदे दूजी गलहोर सोना के जित्थे तेरा जनम बड़ा सोना है मनुखी जनम उत्थे तेरी खांदानी भी मन्नी पर मन्नी है एक शबद आम जात पात सी वर्त देहां गुरू कर देविच हालां के जात पात गोत बरादरी इस सारिया चीजा नो सत्गुरू ने रद कीता होया है पर फिर भी बेंती करा जे पांत शबद आया है ते एदा अर्थ होएगा तेरी खांदानी पाव तेनू ओ कुल मिली है जिड़ी कुल बाकी जोनिया दे कुल नहीं है तु कुल वाली है खांदान वाली है तेरा कुटंब है तृतिया तेरा सुंदर थान तीजी गल होर सोन के जिड़ा तेरा थान है हुन थान दे दो पाव लवांगे एक ते रेन दी जगा हुन एथे एक जगा ते ओ है जिते सरीर रेन दा है जिन्नों सी अपना काराख देंदे हां ते थान दा अर्थ असी सरीर लवांगे क्योंके आत्मा नो किया जा रहा है के तेरा रेण दा था एस समय आत्मा किथे रह रहा है शरीर दे बिच ते पाच्छा आख दे केंदे जिस शरीर रूपी कारविच तू रह रही है वो शरीर रूपी कारवी बड़ा सुन्दर है सोना है आप वेखो पामे चलो असी शकल सूरत करके सुन्दर तानुवसी कंपेर कर दे हां पर बाणी ने जदो 84 लख जोनादी जिकर कीती सत्गुरु जिने सब तो वड़ा मुकाम मनुकुनों दिता है और आज दे शबद विच ही अगे जिकर आवेगा के अवर जोन तेरी पनेहारी तेरा मुकाम सब तो उच्चा है तेरा थान तेरा ए सरीर रूपी कार सब तो उच्चा है उन एन्ने गुण तेरे कोल हन पाव तेरे कोल जनम भी बहुत सोना है तेरे कोल खांदान भी बहुत वदिया है मन्या पर मन्या है तेरा मनुकी सरीर रूपी कार और तिकाना भी बड़ा सुन्दर है पर सत्गुरु आके दे केंदे इना नालिक दोश भी तेरे नाल चंबड गया है आके वो दोश की है जी बिगड रूप मान में हैं अभिमान एना पावे गुणा करके जो सोना जनम वदिया खांदान और सुन्दर शरीर रूपी गुणा करके केंदे पावे तेरी पौतिक अवस्था पौतिक अवस्था पाव है जी फिजिकल जो तेरा स्टेट है ओते पावे बहुत सोना है पर रब दी दृष्टी दे विच तेरा रूप विगड़या होया है तो कोज ये रूप वाली है क्यों क्योंके अभिमान ने हंकार ने तेरे अंदर प्रवेश कीता मन मैं अभिमान मन विच जड़ा अभिमान है हंकार है इस हंकार ने तेरा सारा रूप विगाड़ के रख दिता है इनों इन समझ लेना जी बंदे दे नैन नक्ष चंगे होन सरीर चंगा होवे एदि जात कुल गोत वी सो कॉल्ड जो खोती है एचंगी होवे पर अपने सरीर दे उत्ते बड़ा मेला जा वस्तर पाके कुमे बड़े मेले कपड़े पाके कुमे लोग केहन के हैते वदिया पर वार्दा पर वेखो हालत की बनी होई एदि सत्गरू बस एही समझा रहे हैं के तेरे कुल सब कुछ वदिया है सब कुछ स्रेष्ट है पर जिड़ा तू हंकार तारन करके बै गया है ए जीव इस्तरिये जिस हंकार नो तू जीवन विच तार लिया है हंकार दे जो तू वस्तर हंकार दा जो तू चोला पाके संसार विच कुम रिया है फिर रहा है यह ने तेरे सारे रूप उन्हों विगाड़ के रख दिता है ते किमा करियो मैं गुरू गरंच सहव जिदी हजूरी चेक बेंती करन लगा है साड़े चो मेरे समेथ कोई ऐसा नहीं जिने हंकार वाले कपड़े ना पाए होई हो नहीं पाए ऐसी असा सारे ने हंकार दे वस्तर पाए यह वकरी गल है किसे दा कपड़ा छोटा है ते किसे दा कपड़ा वड़ा है यह ते एक वकरा रूप है पर किसे ना किसे रूप विच असा ने अभिमान नो आपने अंदर तार्या होया है और अभिमान दी परखते इत्तों ही हो जाएगी पावें किमा करेओ हकीकत जे संगच्चे सी टिके हो बैठे हाँ पर थोड़ी जे गलत सा नो कोई आख देवे फौरन अंदरो अभिमान जाग जाएगा वी तेरी ए मजाल तू मैनू गल किमें आख देती गल नो पकड़न दी कोशिश करे हो तो सत्गुरु कहन दे एक पासे पावें तू बोल मिठा रहा है एक पासे पावें तू करम चंगे कर रहा है पर तेरे अंदर दे अभिमान ने तेरे सारे रूप नो विगाड़ दिता होया है और एक बेंती होर कर देयां केवल अभिमान मनुखनो लेना के बोते तार्मीक करम केवल अभिमान दी पूर्टी वास्ते ही हों दे हन मैं एक जिकर आसा दी वार चुकरां ते अगे वदा सत्गरू जिने जदों इस सलोक दी अरमता कीती ना जी मुसल्माना सिफ्ट शरीयत पड़ पड़ करें भी चाहर इदे चे इसलाम वालें दा जिकर कीता सत्गरू जिने हिंदू साला ही सालाहन दिर्शन रूप अपार जोगी सुन त्यावन जेते अलख नाम करतार ये थे एक शबद पाथशा ने वरता सतिया मन संतोख उपजय देने के वीचार एक उन है बड़ा वड़ा सती किया जानदा है दानी नू और सतिया जदो आगया दानिया के ओ लोक जड़े दान करना चाओंदे हन पाव सेवा करनी चाओंदे हन उन्हादे मानविच बड़ी खुशी आउंदी है जदो उन्हानों पता लगदे अबे किद्रें सेवा आगई किद्रें सेवा मिल गई पर पाज्छा आगदे कहन दे इक पासे जित् apostles अगण उन्हानों रब ने दिता या उन्हादे अन्दर सेवा दा जजबा रब ने पाया है दूसरे पासे उन्हादे अभिमान ने उस सेवा नो उत्थे तक नहीं पहुँझन देता जित्थे तक सेवा फली भूत होनी चाहिए दी सी किमें एक पक्ते लिया बई सतियां मन संतोख उपजय देने के विचार देन दी विचार नल उना दे मन चे संतोख खुशी आउंदी है पर सत्गुरु केंदे दोश किसी दे दे मंगे हैं सहसा गुणा शोब करे संसार केंदे अंदर वाले अभी माने ने एगल आख दित्ती बई जदो देवा न तेकते दित्ते होए दा हजारां गुणा मैनों वापस मिल जावे दे दे विश्राम लाके पड़ो बानी मंगें दे दे के मंग दे हन की सहसा गुणा सहस केंदे हन हजार नो जैसी केंदे ने चार गुणा चीज है पंच गुणा चीज है हजार गुणा वापस भी मंग दे हन ते अंदर दा भी मान केंदा है के जिस वेले देए ना जी शोब करे संसार लोग जकारे जरूर लान भाई इने इतना दान दे दिता मेरा नाम जरूर बोले आजाए खिमा करना इनु केंदे बिगड रूप मन में है अभिमान बैरुनी रूप ते तेरा सी जड़ा मनुखी जनम वाला जड़ा तेरा मरातबा है ओ ते बहुत उच्चा है ओ देचे कोई शक नहीं के और नाल बड़ा वड़ा दोश अभिमान दे रूप दे विच जिसने तेरे सारे जीवन नू तेरे सारे रूप नू विगाड के रख दिता है और नू कोजा कर दिता है सोहनी सरूप सुजान बिचक्खन अतगरबे मोहफा की तू रहाओ हे जीविस्त्रिये तू सोनी है सुरूप तू रूप वाली है पाव तेरी सुंदर्ता विच कोई कमी नहीं रब ने तैनू सुंदर काया दिती तैनू रूप दिता तैनू सोना बनाया परमात्माने सुजान बिचक्खन सुजान केंदी हैं जी स्यानी नो तू स्यानी वी है ते बिचक्खन किया जानदा है तू चतुर वी है पाव तेरे अंदर स्यान अप ते चुस्ती दोनो हन तू कारज नू करण विच कोई टेल नहीं लेंदी बलके स्यान पनाल कारज कर दी हैं एक गुणते तेरे अंदर मौजूद हन पर सत्य गुरु आखदे अत गर्बै मौँ फाकी तू तू आत ही हंकार दे विच और मौँ दे विच फसी पई हैं और मौनू ते सत्य गुरु जिने दलदल किया है ते आप चेता रखना दलदल दे विच मनुक जितने हाथ पैर मारेगा ना बार निकलन दे उतना तस्दा जाएगा और इस दलदल दा जिकर गुरु नानक सहिव जिने कीता है आसा राग जेही आप जी रोज पढ़ दे हो तेत सरवर्डे पढ़ो तेत सरवर्डे पही ले निवासा पाणी पावक तिने किया पंक जो मोह पग नहीं चाला है हम देखा तह डोबी ले पाच्छा आख दे केंदे साड़ा आत्मा साड़ी सुर्थ उस सरोवर्डे विच खलोती होई है उत्थे साड़ा निवास है साड़े जीवान दा सरवरड दा अर्थ है के उस सरोवर्डे विच आम सरोवरां चे पाणी है सातव गुरू केंदे इथे पाणी नहीं इथे पावक है पावक केंदे अग नो पाणी पावक तिने किया इथे रब ने अग पैदा की ती अग किस चीज दी दी तृष्णा दी आग नाल सत्गुरु केंदे पंक जो मोह पंक नहीं चाल ला है पंक केंदे चिकड नू जिड़ा मोदा चिकड है जिदे विच पैर चल दे कोई नहीं असी इस मोदे चिकड विच फस चुके यहां पाच्छा केंदे हम देखा तहां डूबी यले साड़े देख देख दे कितने आए ते कितने ही इस चिकड विच डूब गए और निकलन दा तरीका की है एक परमातमा नू चेते करना उनू पुकारी जाना उदे नाम नू जपी जाना नाम जप जप के ते चेता रखना इस चिकड चों बाहर निकल जाएगा इनू केंदे जे को डूबे फिर होवे सार उदी संभाल होंदी है पर कौन बचदा है जड़ा डूबदे होई वी पुकारदा है वाई गरू वाई गरू जड़ा डूबदे होई वी पुकारदा है साथ गरू केंदे उस डूबदे होई नू सहारा मिल जानदा है रब आप उदा सहारा बन जानदा है ए नाम ही उदा सहारा बन जानदा है उदी वी संभाल होंदी है उनू बार कड ले आ जानदा है आज जिस निगरी होई हालत दा वर्णन इस जीव इस त्रीदी की था गया यह है जी आत गर्बै केवल गर्बै नहीं लिखिया आत आत दार था जी एक्स्ट्रीम और अती हो गई यह से कहने हैं न हूनते अती हो गई बस जदों गल बरदाश तो परे हो जाए के इतना हंकार इतने हंकार देविच और मो देविच तू फाकी पाव फसी होई है के इंज लगदा है के तू निकल नहीं पावेंगी